आज हम लेकर आए हैं उत्राक्षंट साम की खबरे दूर्ण पुलिस ने 24 घंटे के अंदर किया चोरी का खुलासा नौएडा से नौकरानी को 8 लागी जुयलरी के साथ किया एरेस्ट देरादुन पुलिस ने डॉक्टर के घर से चोरी की गई आठ लागी ज्यलरी के साथ महिला चोर को नौएडा से गिरफतार किया है B.S.C. के चात्र के निकली हल्दुआनी में सड़क किनारे मिली लास 24 जन्वरी सिथा लापता हल्दुआनी में गुलाब घाटी के पास सड़क किनारे सड़ी हालत में मिली लास की सिनाखत हो गई है सव की पहचान नवीन चंद पढ़ लिया उम्र 22 साल के रूप में हुई है बताया जा रहा है कि नवीन माता पीता का इकलौता बेटा था मसूरी में लोगसबा चुनाओं में वोट प्रतिशत पढ़ाने की कवाया तेज लोगों को दिलाई जागरुकता की सपत मसूरी की तिलग लाइब्रेरी में इस्थापित हुआ बुक बैंक निर्धन चात्रों को मिलेगी नियुशुल किताबे मसूरी की तिलग लाइब्रेरी में बुक बैंक बनाया गया है इस बुक बैंक के जरिये निर्धन चात्रों को नियुशुल किताबे मिलेंगी बुक बैंक की शुरुआत मसूरी ट्रेडर्स एंड फेल वेर एसोसियेशन कर रहा है कुमाओ कमिशनर दीपक रावत ने रामनगर में बान प्रभावित गाओं का किया निरिक्षन अधिकारियों को दिये ये आदेश कुमाव कमिशनर दीपक रावत आज रामनगर पहुंची जहां उन्होंने बन प्रभावित मोहाना छेतरिक के चुकुम गाओं का दौरा किया लक्ष्मी राणा के स्तीफे पर कही ये बाद उत्राखन में हाउस ओफ हिमाल्याज का ई-कॉमर्स पोर्टल लौंच थानि उत्पादों को लगेंगे पंख मुख्य मंत्री पुसकर शिंगधामी ने हाउस ओफ हिमाल्याज के ई-कॉमर्स पोर्टल का सुबारम किया हाउस ओफ हिमाल्याज में पहले चरण में 21 उत्पादों को शामिल किया गया इसके साथ ही उत्पादों की क्वालटी को तीन लेवल पर परखा जा रहा है नागरिक्ता शंसोधन कानून लागू होने के बाद उत्राखन पुलिस अलर्ट सोसल मेडिया पर भी रखी जा रही नजर केंद्रे की मोधी सरकार ने सोमवर 11 मार्च को दिस भर में नागरिक्ता शंसोधन कानून यानी CAA लागू कर दिया है नागरिकता संसोधन कानून लागू होने के बाद उत्राखंड में किसी तरह का माहोल खराब ना हो उसको लेकर उत्राखंड पुलिस मुख्याले की तरफ से अलर्ड जारी किया गया है डोईवाला में ग्रामेडों के चुनाओ बहिसकार से बड़ी प्रशासन की मुस्किले बे नतीजा रही वारता ये है मांग सड़क नहीं तो वोड नहीं बैनर लेकर डोईवाला विधानसवाद छेतरी की तीन पंचायते संगाओ नाहिकला और सिन्वाला के ग्रामेड चुनाओ बहिसकार पर उतर गए हैं इससे प्रशासन की मुस्किले बढ़ गई हैं मंगलवार को ग्रामेडों को मनाने के लिए प्रशासन की टीम मौके पर पहुँची लेकिन ग्रामेड नहीं माने और वारता बैन नतीजा रही उखीमट में वनों को आग से बचाने के लिए महिलाए बनी प्रहरी वनपंचाय सरपंच की पहल को डियम ने सराहा नागरिक्ता संसोदन कानून का संत समाज ने किया स्वागत कहा अतिती देवो भवव पापसी करेंगे हिंडू अब पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बंगलादेश जैसे देशों में सरणार्ते हिंदू की फिर से भारत वापसी होगी उन्हें भारत की नागरिक्ता मिलेगी जिससे वो अन्य देशों में प्रतार्नाव से बचेंगे यह बात हर्यद्वार के संत ने CAA की अधिस उचना जारी होने पर कही इतना नहीं नहीं उन्होंने नागरिक्ता संसोधन कानू लागू करने पर मोधी सरकार के फैसले का स्वागत किया जल जीवन मिशन से बनेंगे उत्राखन के 500 गाउं सबच्छ सुर्जल ग्राम मुख्य सचीव ने तै की डैडलाइन लोगसबा चुनाओ 2024 कॉंग्रेस CEC की तीसरी बैटक भी रही बे नतीजा नहीं गोशित हो सके उमीदवार अब 15 मार्च को फिर मिटिंग लोगसबा चुनाओ 2024 के लिए उत्राखन में बे उमीदवारों के लिए कॉंग्रेस CEC ने 15 मार्च को बैटक भुलाई है 11 मार्च की रात हुई बैटक में कोई नतीजा नहीं निकला इसलिए कॉंग्रेस उत्राखन के पास सीटों पर अपने उमीदवार गोशित नहीं कर पाई पिकप वहन खाई में गिरा यूवक की मौत दूलन के पिता समीद साथ लोग घायल मातम में बदली शादी की खुशिया यूपी के यूवक ने फरजी ब्रामाण पत्र से उत्राखन में पाई डाक सेवक की नौकरी भाणडा फूटने पर हुआ फरार बेंगलूर से गिरफदार पौड़ी लोगसबा सीट पर बीजेपी कारेकरताओं को परत्याशी के एलान का इंतजार रामनगर में किया चुनाओ कारेयले का उत्खाटन पौड़ी गड़वाल उत्राखन सीट के रामनगर छेतर में बीजेपी के चुनाओ प्रचार कारेयले का उत्खाटन किया हाला कि अभी तक पॉलिस लोग सबस सीट पर बीजेपी ने अपना प्रत्याशी गोशित नहीं किया है बीजेपी का कहना है कि पार्टी जल्द ही उमिद्वारों को गोशित करेगी बर्फ से ढखा चीन सीमा छेतर का अंतिम गाउ मलारी नीती हाईवे पर तीन फिट बर्फ टीम रास्ते से लोटी मलारी में अभी करीब दो फिट तक वफ जमा है सोमवार को नीती गाउ में बर्फबारी से हुए नुकसान का जायजा लेने जा रहे भोटिया जंजाती के ग्राविडों को परक्या गाउ से ही लोटना पड़ा चुनाव प्रचार सामागने में सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे मतादन प्रतिशत बढ़ाने पर जोर प्रियंका ने कोच और मांसी निवन दरोगा की नौकरी ठुकराई बोली जब सनात्कत तक हूँ तुबारा इंटर्व्यू करूँ बॉक्सिंग खिलाडी प्रियंका और एथलिट मांसी नेगी ने खेल विबाग में जोइनिंग करने से इनकार कर दिया शेक्षिक योगिता और खेल की उपलब्दी के अनुरूपद ना मिलने पर बॉक्सिंग खिलाडी प्रियंका चौधरी ने खेल विबाग में कोच बनने से इनकार कर दिया वहें ग्रेजुएशन करने के बावजू दुबारा इंटर करने के अनिवार नियम के कारण एथलिट मांसी नेगी ने विबाग में जोइनिंग लेने से मना कर दिया